नमस्कार दोस्तों, हर जगह का कुछ इतिहास होता है। किसी भी जगह का इतिहास उस जगह के बारे में काफ़ी कुछ बताता है। अब अगर बात करें भारत के संदर्भ में तो बता दें आपको कि भारत में भी ऐसे कई स्थल हैं जो कि भारत के विशाल इतिहास को बयां करने में अपनी भूमिका निभाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में ऐसी ही एक जगह के बारे में बात करेंगे। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे AtranjiKhera के बारे में। AtranjiKhera भारत में स्थित उन स्थलों में से एक है जिससे भारत के पौराणिक इतिहास के बारे में काफ़ी कुछ पता लगाया जा सकता है। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बता दें आपको कि AtranjiKhera भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में एटा जिले में स्थित है। AtranjiKhera गंगा नदी की सहायक काली नदी के तट पर स्थित एक प्रागैतिहासिक स्थल है। इस स्थल की खोज सन उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। इस स्थल की खोज का श्रेय मुख्य रूप से अलेक्जेंडर कनिंघम को जाता है। कनिंघम ने चीनी यात्री युवांग च्वांग द्वारा उल्लिखित पिलोशना नामक स्थल का AtranjiKhera से समीकरण किया था। तो दोस्तों यह तो बात हो गई AtranjiKhera की खोज की। चलिए अब बात करते हैं AtranjiKhera के इतिहास की। AtranjiKhera का वर्णन अबुल फजल ने भी किया है। अबुल फजल ने आईनी अकबरी में अतरंजी का उल्लेख कन्नौज सरकार के एक महल के रूप में किया है। यहाँ पर वर्ष उन्नीस सौ बासठ में परीक्षणात्मक खुदाई की गई। वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ से सात वर्षों तक लगातार उत्खनन से यहाँ एक प्रागैतिहासिक सांस्कृतिक स्थल खोज निकाला गया। प्रारंभिक उत्खननों का निर्देशन अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के प्रोफेसर नुरुल हसन एवं आर सी गौड़ ने किया था। कहा जाता है कि राजा बेन ने मोहम्मद घोरी को उसके कन्नौज आक्रमण के समय परास्त किया था, किंतु अंत में बदला लेकर मोहम्मद घोरी ने राजा बेन को हराया और उसके नगर को नष्ट कर दिया। एक ढूंढ के अंदर से हजरत हसन का मकबरा निकला था। हजरत हसन की इस युद्ध में मृत्यु हो गई थी। कई लोगों का यह भी मानना है कि AtranjiKhera वही प्राचीन स्थान है जिसका वर्णन चीनी यात्री युवांग च्वांग ने पिलोशना या विलासना नाम से किया है, लेकिन यह धारणा गलत सिद्ध हो चुकी है। जिस स्थान का वर्णन युवांग च्वांग ने पिलोशना नाम से किया था वह एक दूसरा स्थान है जो कि बिलसार नामक प्राचीन नगर था, जो एटा से 30 मील की दूरी पर स्थित है। AtranjiKhera के पूर्व मुसलमान काल का नगर होने में कोई संदेह नहीं है, क्योंकि यहाँ के विशाल खंडरों के उत्खनन में, जो एक विस्तृत टीले के रूप में हैं, शुंग, कुषाण और गुप्तकालीन मिट्टी की मूर्तियाँ, सिक्के, ठप्पे, ईंटों के टुकड़े आदि बड़ी संख्या में प्राप्त हुए हैं।
खंडर के एक सिरे पर एक शिव मंदिर के अवशेष हैं, जिसमें पांच शिवलिंग हैं। इनमें से एक शिवलिंग नौ फुट ऊंचा है। टीले की उपरेखा से मालूम होता है कि इनके स्थान पर पहले एक विशाल नगर बसा हुआ था। टीला लगभग 3960 फुट लंबा, 1500 फुट चौड़ा और पैंसठ फुट ऊंचा है। यहाँ पर अकबर के शासनकाल के भी अवशेष प्राप्त हुए हैं। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि AtranjiKhera के उत्खनन में कई ऐसे अवशेष प्राप्त हुए हैं जो कि भारत के इतिहास की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। अवशेषों के आधार पर AtranjiKhera की संस्कृतियों को चार स्तरों में बांटा जा सकता है, जिनके विषय में हम अपनी अगली वीडियो में बात करेंगे। अगली वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें एवं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.